हलो श्टुडेंट मैं दिपेस के सरवानी अपने से यूटूब चनल इस्टडी स्टार्स में आपको एजुकेशन समंदित वीडियो प्रवाइट करता हूँ आज हम लोग देखने वाले हैं करेंट अफेर्स जोगी हम लोग डेली वेसिस में देखते हैं डेली इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स तो आज है आपका 24 फरवी 2020 तो हम लोग देखेंगे 24 फरवी 2020 का करेंट अफेर्स तो चलिया यह हम लोग इस्टार्ट करते हैं 24 फरवी 2020 का करेंट अफेर्स तो यहां से देखिए आप 2019 में अप्रेल से रिसंबर महा के दोरान भारत का अमेरिका के साथ दूइपक्षी वेपार और 60 अरब डॉलर रहा और चीन के साथ दूइपक्षी वेपार 44.96 अरब डॉलर रहा है तो इस तरह क्या है अमेरिका जो है भारत का वेपार साज़ेदार में पहले नमर पे आ गया है और बात करें हम लोग अमेरिका की तो अमेरिका के जो राश्पती डॉनार्ड ट्रॉम्प है तो आज 24 तरीको वो भारत आ रहे हैं 24 और 25 दो दिन की भारत के दोरे पर रहेंगे चलिए अगला प्रसने देख लेते हम लोग कोशन नमर सेकेंड है रवियार को किस देश में 5.8 की त्रिविता के भुकम के जटके महसूस किये गए तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका ओप्सन नमबर सी तूर्की में तो देखिए तूर्की में 5.8 त्रिविता के भुकम के जटके महसूस किये गए हैं जिसके करन वहां के 33 गौण प्रभावीत हुए हैं और 8 लोगों की मित्ती हो गई है साथ ही आसपास के जो देश है उसमें भी भुकम के जटके महसूस किये गए है चलिए अगला प्रसन देखते हम लोग कोशन नमर थाड है किस राज्य सरकार ने विदेशी सराप को आनलाइन बेशने का फैसला दिया है तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका अप्सन नमबर सेकेंड मध्यपदेश राज्य सरकार ने तो देखें मध्यपदेश सरकार ने अपकारी नीती में बड़ा बदलाव करते हुई कहा है कि लोग अब घर बैठे ही ऑनलाइन विदेशी सराप खरीच सकेंगे तो मध्यपद्र सरकार 2020-21 के अबकारी निती में परिवर्टन करके विदेशी सराप को आनलाइन बेशने के लिए ला रही है इसमें सिर्फ विदेशी सराप को बेचा जाएगा देशी सराप को इसमें जगा नहीं दी गई है चलिए अगला प्रस्ट देखते हम लो Q4 है जियोलाजिकल सर्वे आफ इंडिया ने सोन भत्र की खदान में 3000 टन नहीं बलकि कितने किलो सोना होने का अनुमान बताया है तो जियोलाजिकल सर्वे आफ इंडिया ने 160 किलो सोना होने का अनुमान बताया है चलिए अगला प्रसन देख लेती हम लो कोशन नमर फाइब है वेस्टेंडीश क्रिकेट टीम का कौन से खिलाडी पाकिस्तान का नागरिक बंदे जा रहा है तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका आप्सनम बड़ी डेरेन सैमी तो जो डेरेन सैमी है वेस्टेंडीश क्रिकेट टीम के खिलाडी है वो पाकिस्तान की नागरिकता गरान करने जा रहे है यहाँ पर आप देख सकते हैं पाकिस्तान सरकान ने डेरेन सैमी को अपने देश का सरवच नागरिक पुरुसकार निसान ये पाकिस्तान से सम्मानित करेगी साथ ही 23 मार्च को पाकिस्तान के राष्टपती आरिफ अलवी सैमी को पाकिस्तान की नागरिकता भी प्रदान करेंगे तो यहाँ पर जो डेरेन समी है, वेस्टेंडीज के टीम के खिलाडी है, वो पाकिस्तान के नागरिक बनने जा रहे हैं चलिए अगला प्रसन देख लेते हैं हम लोग Question No.6 है, इंडीज परवत पर सबसे कम उम्र में चड़ने वाली भारत की बेटी है कौन है तो वो, यह हो जाएगा आपका अंसर, Option No.1, काम्या किर्थी के अन तो देखें आप यहाँ पर काम्या किर्थी के अन, जो की सिर्फ 12 साल की है और साथवी का अक्षा में परती है उसने इंडीज परवत की सबसे उची चोटी एकांग हुआ, जो की साथ हजार मीटर उची है उसमें चड़ने का किर्थीमान रचा है और इस बात की जानकरी प्रधानमंदी नरेद मोदी ने अपने रेडियो कारकरम मन की बात में जिक्र किया है चलिए अगला प्रशन देख लेते हैं हम लोग तो यहाँ पे आपका कल का प्रशन है जो मैंने आपसे पूछा था तो आप देख सकते हैं कल आपके लिए प्रशन था विस्व परियावरन दिवस किस दिन बनाया जाता है तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा इसका option number D 5 June को तो देखे हाँ पर 21 March को बनाया जाता है 111 की दिवस, 22 April को 205 दिवस बनाया जाता है एक मई को 20 सर्मीक दिवस बनाया जाता है और 5 June को 20 परियवरन दिवस बनाया जाता है तो जैसे के आपको पता है जो सही आंसर देता है उनका नाम हम अपने यूरूप चैनल में सो करते हैं तो चलिए आए हम लोग देख लेते हैं जोनोंने सही आंसर दिया उनका नाम तो आप है पे देख सकते हैं जो उन्海ने सबसे पहले आंसर दिया वो है पुजा राजपूत, उसके बाद है रागनी सोनी, फिर है मदी समर्ब, फिर है भुबेंदर बंजारा फिर है धरम पाल्साहु, फिर है रजनी राठोर, फिर है राजी हलदार, तानिया गुप्ता, विरेन कुमार, अनिता यादव, अनिल पंडित, अर्जुन तेलाम, जगदेव कुमार सोनी, प्यूस कुमार वर्मा, सास्वा सर्मा, सतीस बैगा तो इस तरह टोटल सोला लोगों ने सही आंसर दिया है, चलिए वापस चलते हम लोग वीडियो में, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका आप्शन नमर डी, पास जून, चलिए आज का प्रशन देख लेते हैं हम लोग, तो आज का प्रशन है आप लोगों के लिए, किस मह महादीब को अंद महादीब के नाम से भी जाना जाता है, तो आपके आप्शन है एसिया, आफ्रीका, अंटार्टिका और आश्टेलिया, तो इसका सही आंसर आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में देना है, अगर आप सही आंसर देते हैं, तो आपका नाम नेक इंदिया के हैं वहां से आप जॉइन करें